सो दोस्तों आपके प्रिंटर में ये रेड लाइट किसलिए बिलिंग करती है इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी लेने वाले हैं तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दू कि ये रेड लाइट इसलिए बिलिंग करती है कि आपके प्रिंटर का हेड वर्क नहीं कर रह आप लोग यहां पर देख सकते हैं एक color होता है और एक black and white यहां पर point दिया हुआ है red color का वो blink कर रहा है आप लोग को बता दो कि आपके दोनों head यहां पर display पर point देख सकते हैं दोनों head काम नहीं कर रहे हैं या फिर आपका head सही से लगा नहीं है या फिर वो work नहीं कर रहा है तो आप लोग इस problem का solution कैसे पा सकते हैं, इस वीडियो को पूरा देखना होगा, तो आपको अपना solution मिल जाएगा, तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने printer को यहां से power button से off कर लेना है, printer को जैसे ही off कर लेंगे, इसके बाद आप लोगों को printer को open कर लेना है, यहां से जो open किया जाता है, आप लोग जानते होंगे, जहां head लगे होते हैं, वहां से open कर लेना है, आप लोग यहां पर देख सकते हैं, यह head लगे होते हैं, यह color का है, यह यह color का head है, और यह black and white head है, तो यहां से head को बाहर निकाल लेंगे, आप लोग यहां पे देख सकते हैं, अभी आप लोग को साफ दिखाई दे रहा होगा, यहां से आप लोग को उपने head निकाल लेने हैं बाहर, साफ जगह पर आप लोगों को हेड को रखना है बाहर निकाल कर अभी हमने दोनों हेड निकाल लिये हैं आप लोग यहां पर देख सकते हैं हेड को बाहर कर लिया है यहां पर आप लोग देख सकते हैं दोनों हेड हमने बाहर कर लिया है इसको भी बंद कर दे रहे हैं यह हेड को बाहट करने के बाद हेड को क्लीन कर लेना है यहां पर देख सकते हैं आप लोगों को यह हेड दोनों क्लीन कर लेना अच्छे से साफ कर लेना है सूती कपड़े से इस ग्रेच आप लोगों को नहीं देने हैं आराम से बिल्कुल साफ करना है चलिए हम साफ कर लेते हैं इसको अच्छे से साफ करने के बाद आप लोगों को फिर से अपना प्रिंटर आउन कर लेना है आप लोग यहां पर देख सकते हैं अब आप लोगों को फिर से अपने यहां पर लगा देने हैं अभी हमने प्रिंटर के दोनों हेड लगा दिये हैं आप लोग यहां पर देख सकते हैं अब आप लोगों को प्रिंटर को बंद कर देना है बंद करने के बाद अभी पाउर बटन को अन कर देना है अब आप देख सकते हैं आपको प्रिंटर सही हो गया है